हेलो दोस्तों, stock market STV के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Swing trade opportunity के इस वीडियो में आज हम 4 स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि उनमें कैसा मौका बन रहा है। दोस्तों, आपसे मेरा सिर्फ इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो आज का हमारा पहला स्टॉक Laurus Labs लिमिटेड है। ये 23,965 करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक मंगलवार 21 मई 2024 को 1.97% यानी कि 8 रुपए और 75 पैसे बढ़कर 453 रुपए और 40 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का 52 वीक हाई 471 रुपए है और 52 वीक लो 314 रुपए और 10 पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में 425 रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence 457 रुपए और 15 पैसे, इसका दूसरा resistence 471 रुपए और 20 पैसे और इसका तीसरा resistence 486 रुपए और 65 पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 434 रुपए और 35 पैसे, इसका दूसरा support होगा 417 रुपए और 65 पैसे और इसका तीसरा support होगा 401 रुपए और 10 पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में 1 या 2% या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा दूसरा स्टॉक PVR Inox limited है। ये 13,009 करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक मंगलवार 21 मई 2024 को 1.78% यानी कि 23 रुपए और 65 पैसे बढ़कर 1,349 रुपए और 30 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर यह स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का 52 वीक हाई 1,875 रुपए और 45 है और 52 वीक लो 1247 रुपए और 90 पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में 1272 रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence 1358 रुपए और 35 पैसे, इसका दूसरा resistence 1418 रुपए और 80 पैसे और इसका तीसरा resistence 1479 रुपए और 50 पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 1285 रुपए और 25 पैसे, इसका दूसरा support होगा 1226 रुपए और 35 पैसे और इसका तीसरा support होगा 1154 रुपए और 55 पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में 1 या 2% या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा तीसरा stock Gujarat State Fertilizers and Chemicals Limited है। ये 9,519 करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक मंगलवार 21 मई 2024 को 0.98% यानी कि 2 रुपए और 35 पैसे बढ़कर 241 रुपए और 25 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर यह स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का 52 वीक हाई 322 रुपए और 25 पैसे है और 52 वीक लो 146 रुपए और 15 पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में 214 रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistance 246 रुपए और 10 पैसे, इसका दूसरा resistance 261 रुपए और 5 पैसे और इसका तीसरा resistance 279 रुपए और 25 पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 216 रुपए और 65 पैसे, इसका दूसरा support होगा 194 रुपए और 45 पैसे और इसका तीसरा support होगा 178 रुपए और 85 पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में 1 या 2% या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है।
तो आज का हमारा चौथा stock Rashtriya Chemicals and Fertilizers Limited है। ये 8,120 करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक मंगलवार 21 मई 2024 को 2.68% यानी कि 3 रुपए और 95 पैसे बढ़कर 151 रुपए और 15 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर यह स्टॉक स्ट्रॉन्ग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का 52 वीक हाई 190 रुपए है और 52 वीक लो 101 रुपए और 15 पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में 136 रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence 154 रुपए और 35 पैसे, इसका दूसरा resistence 162 रुपए और 95 पैसे और इसका तीसरा resistence 172 रुपए और 15 पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 141 रुपए और 35 पैसे, इसका दूसरा support होगा 130 रुपए और 75 पैसे और इसका तीसरा support होगा 120 रुपए और 10 पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में 1 या 2% या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।